नमस्कार साथियों, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे। देखिए खबर आई है, खबर क्या है कि भारत की रैंकिंग henley passport index में आ गई है। Passport index क्या होता है सब कुछ बताऊंगा, बड़े विस्तार से बताऊंगा और सारे फैक्ट्स भी बताऊंगा जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। ये passport की रैंकिंग जारी करता है, मतलब कि दुनिया में कौन से पा-, passport ताकतवर है और कौन सा passport कमजोर है, इसके बारे में कौन बताता है? तो भाई बताते हैं henley passport index. तो 2024 का आ गया है, तो इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो क्या खबर है, आइए जरा सा समझते हैं कि world मोस्ट पावरफुल passport कौन सा है और कौन सा नहीं है। तो खबर क्या है कि भैया इंडिया की रैंकिंग इंप्रूव हो गई है। अच्छी बात है भैया, आप सबको भी मुबारक हो कि भारत की रैंकिंग सुधरी है। रैंकिंग कैसे सुधरी है? पहले जो भारत के passport धारक हैं वे लगभग लगभग आपके कुछ 58 देशों को ही विजिट कर सकते थे, सत्तावन अट्ठावन देश थे। लेकिन अब आप लोग भैया 62 डेस्टिनेशंस को, 62 जो डेस्टिनेशंस हैं वहां पर विजिट कर सकते हैं। और भारत की जो पुरानी रैंकिंग थी वो 84 थी, अब वो सुधर कर आ चुकी है एटीन्थ पे। तो अब 80वीं रैंकिंग आप प्राप्त कर चुके हैं। तो भैया आपको और जो हमारे दर्शक हैं सभी को बहुत बहुत मुबारक है, ठीक है। तो ये बात याद रखनी है, परीक्षा की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि भारत की रैंकिंग जहां सुधार आती है वहां उस इंडेक्स की महत्वता बढ़ जाती है और आपके परीक्षा में वहां से प्रश्न भी पूछे जाते हैं। चलो ये रही खबर, तो खबर आपने समझ ली। तो भैया बात करते हैं टॉप पर कौन है, आइए जरा से समझते हैं कौन है टॉप पर। तो आइए देखते हैं टॉप पर कौन है। तो टॉप स्पॉट पर अगर मैं बात करता हूं तो टॉप स्पॉट पर आपके यहां पर है सबसे पहले फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, जापान है, सिंगापुर है, स्पेन है। यानी 1 2 3 4 5 और 6, ये 6 के 6 देश प-, प्रथम स्थान पर आते हैं। प्रथम स्थान पर आते हैं 6 के 6 देश, जो कि जिनके passport अगर आप कैरी करते हैं, जिनके passport आपके पास हैं, तो आप लगभग एक सौ चौरानवे देशों पर, कितने 194 कंट्रीज पर विजिट कर सकते हैं दोस्तों। ये तो बात है कुल आपको समझ में आ गई कि क्या खबर है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो दूसरे नंबर पर, दूसरे सेकंड स्पॉट पर कौन आता है, तो सेकंड स्पॉट पर अगर मैं बात करता हूं तो प्यारे बच्चे सेकंड स्पॉट पर आते हैं फिनलैंड, साउथ कोरिया और स्वीडन, ये देश आते हैं। अगर मैं यहीं पे बात करूं थर्ड स्थान पर, थर्ड स्पॉट पर कौन आता है, तो थर्ड स्पॉट पर आपके आते हैं ऑस्ट्रिया, डेनमार्क, आयरलैंड और नीदरलैंड। इनके अगर आपके passport हैं तो आप एक सौ बानवे देशों के, अ, दौरे कर सकते हैं। एक सौ बानवे देशों पर ग-, बगैर visa, एक प्रायर visa के तहत आप विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं इंडिया की रैंकिंग की, तो 80वें स्थान पर इंडिया और उज्बेकिस्तान दोनों साथ के साथ है। अगर इनका passport आप कैरी करते हैं तो लगभग 62 देशों पे, अब कितने, लगभग 62 देशों पर आप प्रायर visa के तहत आप यहां पर विजिट कर सकते हैं। ये बात याद रखना है। इसके बाद अगर मैं बात करूं लास्ट वन कौन है, कौन से वो अंतिम देश हैं जिनके सबसे कम रैंकिंग है, जिनके पास सबसे कम देशों की विजिट है। अगर आप अफगानिस्तान का passport रखते हैं तो आप कुल कुल 28 देशों में विजिट कर सकते हैं। अगर आप सीरिया का passport रखते हैं तो आप 29 देशों पे, आप इराक का passport रखते हैं तो आप 31 देशों पे, आप पाकिस्तान का passport रखते हैं तो आप 34 देशों पर विजिट कर सकते हैं। यमन का रखते हैं तो आपकी 35। तो जैसे हमारी रैंकिंग अस्सीवीं है, वैसे ही पाकिस्तान की रैंकिंग कौन सी है? पाकिस्तान की है 101, इराक की है 102, सीरिया की है 103, 104 अफगानिस्तान की है, 100 यमन की है। ये बात याद रखना। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं, अब बात आ जाती है मेन मुद्दे की कि भाई हेली इंडेक्स, जो आपका हेनली इंडेक्स है, इस इंडेक्स का डाटा कहां से लिया जाता है? तो IATA, ये जो संस्था है ये डाटा लेती है। कैसे लेती है भैया? ये आपका international air transport authority, international air transport authority है, इसके द्वारा इसके द्वारा प्यारे बच्चों ये डाटा इकट्ठा किया जाता है और लगभग 199 डिफरेंट पासपोर्ट्स और 227 डिफरेंट डेस्टिनेशंस, इन दोनों की जो विजिट्स हैं उनके आधार पर इस डाटा को इकट्ठा किया जाता है और साल भर में आपका हेनली इंडेक्स जारी किया जाता है, जिससे पता चलता है कौन सा passport बहुत पावरफुल है और कौन, कौन सा passport पावरफुल नहीं है। तो कुल मिला के खबर ये थी, अब आपको समझ में आ गया। हेनली इंडेक्स की सारी डाटा आपको मैंने बहुत ही कम समय में बता दिया। इसी तरह की वीडियो तो बढ़िया रहती है, है ना, कि कम समय में ज्यादा इंफॉर्मेशन मिल जाए, लेकिन ये एक्स्ट्रा एड ऑन आपके लिए है। भैया passport क्या होता है? आपने थंबनेल में पढ़ लिया होगा कि passport क्या होता है, ये तो गुरुजी आपने बताया नहीं। अब सुन लो भैया passport होता क्या। आधार कार्ड है जैसे आपका, वैसा ही होता है passport. अब passport है क्या? तो भारत गणराज्य, भारत गणराज्य का विदेश मंत्रालय भारत के नागरिकों को passport जारी करने के लिए जिम्मेदार है। यानी भारत गणराज्य का विदेश मंत्रालय जारी कौन करता है? विदेश मंत्रालय जारी करता है। और भैया passport जारी करने के लिए जिम्मेदार है। Passport का कौन सा अधिनियम के द्वारा जारी होता है? तो ये बात ध्यान रखना, 1967 के अनुसार, अधिनियम 1967 के अनुसार ये जारी होता है। यह इसे रखने वाला व्यक्ति विदेश यात्रा करने की अनुमति देता है। ये जो भी अगर इसे कैरी करता है, आप बिना passport के विदेश यात्रा नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, चाहे वो visa फ्री कंट्री हो या जहां visa लगता हो वो कंट्री, उन दोनों ही कंट्रियों पर आप बिना passport के आप विदेश यात्रा कर ही नहीं सकते। तो कुल मिला के बात यह है, अगर मैं बात करूं कि passport क्या है, तो इंडिया की सरकार से परमिशन, परमिशन है एक तरीके से आपकी विदेश यात्रा कर सकते हैं। तो passport जिसका नहीं बना वो बनवा लो, ठीक है। कैसे अप्लाई करते हैं, एक दिन पर्टिकुलर मैं ये वीडियो भी लेके आ जाऊंगा आपके लिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
आगे बात करते हैं नियमित passport की। तो नियमित passport क्या है, आइए जरा सा समझते हैं। Passport के कुछ प्रकार होते हैं। नियमित passport, ऐसा passport जो कि आपके पर्यटक के रूप, पर्यटक के पास होता है। पर्यटक यानी कि जो घूमने फिरने वाले होते हैं, जी हाँ, पर्यटक passport के रूप में भी जाना जाता है। तो बेसिकली ये टूरिज्म के लिए इस्तेमाल होता है। राजनयिक passport कौन सा होता है? ये passport जो हमारे काउंसलर अधिकारी होते हैं, ठीक है, जो हमारे विदेश विदेश सचिव होते हैं, उन लोगों के पास ऐसा होता है जो दूसरे देश में भारत के तौर पर हमारी हमारी रिप्रेजेंटेशन से भेजे जाते हैं। अधिकतर देशों में तो उनकी चेकिंग भी नहीं की जाती क्योंकि वो एक देश को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। कुल मिला के इसके बाद भाई सेवा passport होता है। सेवा passport क्या होता है भैया? ये आधिकारिक passport है जो कि सर्विसेज वगैरह के जो सरकारी कर्मचारी होते हैं उनको दिया जाता है। इसके बाद भाई आपका आपातकालीन passport, मान लीजिए कोई भी गंभीर परिस्थिति में आपका कोई व्यक्ति है और उसका passport खो गया है तो उसको इमरजेंसी passport जारी किया जाता है और कि भाई तुम्हारा ये इमरजेंसी passport है, मान लो तुमने विदेश में खो दिया अपना passport, तो आपको इमरजेंसी passport जारी किया जाएगा। अब एक सवाल मन में आता है, सर आपने Visa का नाम लिया तो Visa क्या होता है? Visa क्या होता है भाई? कोई देश आपके यहाँ, जैसे मान लो आप america जाना चाहते हो, america जाना तो चाहते हो, लेकिन क्या america आपको बुलाना चाहता है? हाँ या ना? आपके देश ने तो आपको passport दे दिया कि ठीक है जाओ तुम america जाओ, लेकिन क्या america आपको बुलाना चाहता है या नहीं? क्या आपको जो नॉर्थ america वो बुलाना चाहता है? क्या आपको अफ्रीका बुलाना चाहता है या नहीं? तो भैया ये चीज कौन तय करता है? तो Visa तय करता है। Visa से क्या होता है, मतलब एक बार पढ़ लेते हैं। एक तरीके से अनुमति पत्रिका होती है। क्या होती है? अनुमति पत्रिका होती है जो यात्री के व्यक्तिगत और पैसे जानकारी की संक्षिप्त विवरण होता है। उसकी यात्रा का उद्देश्य के आधार पर यह निर्धारित किया जाता है कि वह कितने समय तक और किस प्रकार के कारणों और विवादों के कारण उस देश में रहेगा। कई बार आ, कोई देश Visa दे के बुला लेता है कि चलो ठीक है तुम आ जाओ, तुम्हारे देश में बहुत संकट है, तुम हमारे यहाँ आके रहो, ठीक है। और कई बार आप स्टूडेंट Visa लेके जाते हो, पढ़ने के उद्देश्य से जाते हो, तीन साल के लिए रहोगे, चार साल के लिए रहोगे, तो खैर आइए जानते हैं Visa कितने प्रकार का होता है। यहाँ से आपको और थोड़ा सा कुछ इमेज क्लियर हो जाएगी। तो पर्यटन Visa होता है। मान लो घूमने फिरने जाना है तो उसके लिए भी जिस देश की किसी देश से पूछोगे कि भैया आपके यहाँ आ रहे हैं हम, और आप मान लीजिए वहां पे घूमने फिरने गए और आप पर्यटन Visa लेके गए और सोचे कि वहीं बस जाएं, तो आपको क्या मिलेगा? ऐसा नहीं कर सकते आप, ऐसा नहीं कर सकते, और ऐसा करते हैं तो आपको डिपोर्ट कर दिया जाता है, ठीक है। तो यह Visa उन लोगों के लिए होता है जो किसी विदेश में घूमने का इरादा रखते हैं और उसका उपयोग पर्यटन, मनोरंजन व सामान्य यात्रा के उद्देश्यों के लिए आप लोग करते हैं, ठीक है। छात्र Visa क्या होता है? छात्र Visa मान लो पढ़ने जाना चाहते हैं आप किसी देश में, study higher authority higher studies करने चाहते हैं, तो उसके लिए आपको ये पर्यटन Visa या छात्र Visa, सॉरी पर्यटन कह रहा हूँ, छात्र Visa आपके लिए जारी किया जाता है। छात्र Visa के अलावा अगर मैं बात करता हूं आपका कार्यकारी Visa क्या होता है, जैसे आप व्यापार करना चाहते हैं किसी देश से या नौकरी के उद्देश्य से जाते हैं तो वहां पर नौकरी के संबंध में जाते हैं या व्यापारिक कोई चीज, व्यापारिक Visa आपको दिया जाता है, ठीक है। हाँ जी, इसके अलावा डिप्लोमेटिक Visa क्या होता है भाई? कुछ लोग हमारे डिप्लोमेट्स होते हैं जो किसी और देश में जाके रहते हैं, किसी और देश में वहाँ के जितने भी हमारे संबंध हैं उस देश से, इंटरनेशनल रिलेशन है, आईआर है, उसको मेंटेन करते हैं या विभागीय गतिविधियों में भाग लेते हैं, तो उनको डिप्लोमेटिक Visa प्रोवाइड किया जाता है। तो एक ये प्रकार होता है डिप्लोमेटिक Visa का। इसके अलावा वित्तीय सेवा Visa क्या होता है? तो आप इस Visa का उपयोग करते हैं वित्तीय सेवा उद्यम, जो आपके बिजनेस होते हैं, जो आपके वित्तीय संसाधन होते हैं, उनके लिए आप लोग करते हैं, ठीक है। वित्तीय सेवाओं का आदान प्रदान करने के लिए, जो कि आपके बैंक वगैरह होते हैं, अगर आप बैंक के एम्प्लॉई हैं, इंटरनेशनल बैंक में काम कर रहे हैं, ठीक है, तो या फिर बैंक के कारणों से यहाँ से वहाँ आप टूर कर रहे हैं, एक देश से दूसरे देश में जा रहे हैं, तो आप वित्तीय Visa का उपयोग करते हैं। इसके अलावा अन्य प्रकार के कई Visa भी होते हैं, ठीक है, जैसे रिटायरमेंट Visa, फैमिली Visa आदि कई सारे Visa होते हैं। Visa के और भी विभिन्न प्रकार हो सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम मैंने आपको बता दिया है साथियों। तो ये कुछ आपने समझा कि Visa क्या होता है और आपका Passport क्या होता है। और ऐसी वीडियो आपको अगर मज़ा आता है, ऐसी जानकारी आपको काम की होती है, क्योंकि हेनले Passport आया, इंडेक्स आया, तो उसके कारण मैंने आपको ये पूरी जानकारी दे दी। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई है। जानकारी पसंद आई है तो हमारे साथ जुड़े रहिए और लगातार जुड़े रहिए, और ऐसी खबर और ऐसी न्यूज़ जो आपके नॉलेज में एनरिचमेंट करती है उसके लिए TNA by Mayank sir देखते रहिए रोजगार विद अंकित के साथ। बिल्कुल धन्यवाद साथियों, जय हिंद। मुलाकात होगी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you.